नमस्कार दोस्तों, PathFinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Turkey के द्वारा अपने पड़ोसी अरब देशों के साथ संबंध सुधारने की कवायद के बारे में। Turkey एक ऐसा कंट्री है जो अपने अरब पड़ोसियों के साथ ज़्यादा अच्छे संबंध नहीं बना पा रहा है पिछले कई सालों से, लेकिन अब इसमें एक रीसेट की कोशिश करी गई है और इसके क्या मायने हैं, क्यों ये करा जा रहा है और Turkey और अरब नेशंस के बीच में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, muslim brotherhood का क्या रोल है, यही सब पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे इस आईडी पर फॉलो ज़रूर करें, क्योंकि जो भी मेरी स्पेशल क्लासेस होती हैं जब भी वो लाइव होंगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाएगा और वेंसडे को मैं लाइव क्लासेस वहाँ पर लेता हूँ। So do follow me on Unacademy app as well. इस lecture का पीडीएफ आपको PathFinder के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। पिछले हफ्ते Turkey ने अपने पड़ोसी अरब कंट्रीज़ के साथ, गल्फ कंट्रीज़ के साथ मीटिंग्स करने की कोशिश करी है। इन मीटिंग्स में अभी क्या डिस्कशन सामने आया है ये हमें मालूम नहीं है, क्योंकि ये मीटिंग्स ऑनगोइंग है, लेकिन ये मीटिंग्स करना अपने आप में एक बहुत बड़ा संकेत है। तो सबसे इंपॉर्टेंट मीटिंग अभी इजिप्ट और Turkey के बीच में शुरू हो रही है और इसके बारे में ऑफिशियल घोषणाएं दोनों देश कर चुके हैं। सात सितंबर से ये बातचीत शुरू हो गई थी और अगर ये सफल रहती है तो Turkey और अपने पड़ोसी अरब देशों के बीच में जो दशकों से एक कोल्ड वॉर जैसी स्थिति चली आ रही है उसका समाधान हो जाएगा। अब कोल्ड वॉर कहना इसको शायद अतिशयोक्ति होगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि ये लोग एक दूसरे पर हमला करना चाहते हैं, लेकिन आपस में संबंध बहुत अच्छे नहीं हैं और कई बार तो बुरे संबंध हो चुके हैं ड्यू टू मैनी रीजंस। तो अंकारा जो कि Turkey का कैपिटल है वहाँ पर ये मीटिंग होने वाली है और इसमें डेप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर लेवल पर अभी बातचीत हो रही है। तो Turkey इजिप्ट के बीच में दूसरे राउंड की ये बातचीत है। पहली राउंड, पहली राउंड की बातचीत मई के महीने में हो चुकी है कायरो में, और 2013 के बाद से इन दोनों देशों के बीच में पहली बार कोई हाई लेवल मीटिंग या डिस्कशन हो रहा है। पिछले आठ सालों में इन देशों के मंत्री आपस में मिले तक नहीं है, जबकि ये काफ़ी निकट पड़ोसी हैं, काफ़ी क्लोज कोऑपरेशन इनके बीच में होना चाहिए इन एन आइडियल वर्ल्ड। क्योंकि अगर आप देखोगे तो ये रहा Turkey और यहाँ पर है इजिप्ट, और इस रीजन के जो दूसरे अरब कंट्रीज़ हैं जैसे कि सऊदी अरेबिया, यूएई, कतार, इन सब के बीच में भी अच्छा कोऑपरेशन नहीं है। लेकिन ये संबंध अच्छे क्यों नहीं है, इसके पीछे कुछ ऐतिहासिक कारण भी हैं और कुछ पिछले एक दशक के कारण है। देखो, Turkey जो है ये ऑटोमन एम्पायर का कोर एरिया था। ऑटोमन्स एक समय पर इस पूरे एरिया पर रूल करते थे, लेकिन ऑटोमन्स अरब से एथनिकली अलग हैं। इस रीजन में रहने वाले लोग, यानी कि ये जो सीरिया, इराक, सऊदी अरेबिया वाला क्षेत्र है और इजिप्ट भी इसमें जोड़ लो, ये आप कह सकते हो कि एथनिक अरब्स हैं। और यहाँ Turkey में जो रूल करते थे ऑटोमन्स, वो एथनिक अरब नहीं थे, they were of a different ethnicity. तो ये Turkey की अपनी एथनिसिटी अलग है। तो जब ये ऑटोमन शासन के अधीन ये वाले एरियाज थे तो ये अपने आप को गुलाम मानते थे, और इनफैक्ट वर्ल्ड वॉर वन में इन्होंने ब्रिटिश के सपोर्ट से ऑटोमन्स को यहाँ से हटा दिया था, एक बगावत कर दी थी, अरब रिवोल्ट किया था यहाँ पर। तो थोड़े से ऐतिहासिक कारण भी हैं, इनकी एथनिसिटी अलग है और जो पुराने किंगडम्स हैं ऑटोमन एम्पायर के समय से कुछ परेशानियां हैं, लेकिन जो रीसेंट कारण है, जो मॉडर्न डे कंट्रीज के बीच में परेशानी का सबब बनकर आया था, वो था अरब स्प्रिंग। तो 2011 में अरब स्प्रिंग की शुरुआत होती है, ट्यूनीशिया, लिबिया, इजिप्ट, इन सभी देशों में सरकारें बदल जाती है।
एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट होते हैं। और ऐसे में Turkey क्या करता है कि इन अरब स्प्रिंग को करने वाले संगठनों को सपोर्ट करता है और उनमें सबसे बड़ा संगठन था muslim brotherhood. अब ये muslim brotherhood क्या चीज़ है पहले आप ये जान लो। देखो, ये जितने भी अरब कंट्रीज़ हैं इनमें एक पैन इस्लाम ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना करी गई थी 1930 के आसपास, 1928 टू बी स्पेसिफिक। और ये एक सुन्नी इस्लामिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जिसको इजिप्ट के एक स्कूल टीचर ने शुरू किया था जिसका नाम था हसन अल बन्ना। तो ये muslim brotherhood जो है एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, इसका सरकार से डायरेक्टली कोई लेना देना नहीं है। ये अपने आप को एक पैन muslim brotherhood ऑर्गेनाइजेशन मानता है, इसलिए इसका नाम भी यही है कि दुनिया के जितने भी मुस्लिम्स हैं वो सब भाई हैं, तो muslim brotherhood इसका एक लिटरल इंग्लिश ट्रांसलेशन है इस संगठन के नाम का। तो ये संगठन 1920s में बन गया था, लेकिन ये ज़्यादा फेमस होता है 1960s में। अरब इजरायली वॉर जब हुआ था, जब इसराइल जीत गया था और उसके बाद कई अरब देशों में एक हताशा सी थी, तो उस समय muslim brotherhood ने इसका फ़ायदा उठाया और कई देशों में बड़े-बड़े संगठन अपने स्थापित कर दिए। तो ऐसा नहीं है कि सारे संगठन डायरेक्टली muslim brotherhood ने स्थापित किए, कई सारे संगठन पहले चल रहे थे, उनको इन्होंने पेनिट्रेट किया या उनको अपना सपोर्ट दे दिया। तो उस समय muslim brotherhood की जो मेन फंडिंग है वो सऊदीज़ के द्वारा आती थी और सऊदी अरेबिया को ये लगता था कि कम्युनिज्म के खिलाफ लड़ना है और सोवियट्स के खिलाफ लड़ना है तो muslim brotherhood जैसे ऑर्गेनाइजेशंस को सपोर्ट करना ज़रूरी है। तो टारगेट ये था कि जिन देशों में सोवियत इन्फ्लुएंस था जैसे कि इजिप्ट, तो वहाँ पर muslim brotherhood को बढ़ावा दिया जाए और इन देशों को सोवियत यूनियन के कंट्रोल से अमेरिका के कंट्रोल वाली साइड पर या फिर सऊदी अरेबिया के अपने इन्फ्लुएंस में लाया जाए। तो muslim brotherhood जो है इसके कई सारे ब्रांचेस हैं। सबसे फेमस है आज के समय में हमास। अब हमास आज का थोड़ा सा अलग है, उस समय हमास की स्थापना क्यों करी गई थी? क्योंकि पीएलओ पैलेस्टाइन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन को लीड करने वाले leader Yasser Arafat, he was a leftist leader, तो ये लेफ्टिस्ट थे और थोड़े सेक्युलर थे। तो इनको काउंटर करने के लिए muslim brotherhood हमास को सपोर्ट करना शुरू करता है और धीरे-धीरे हमास ज़्यादा हावी हो गया है और आज की तारीख में हमास सबसे बड़ा संगठन बन चुका है। एक छोटा सा यहाँ पर टिडबिट है, कोई काम का नहीं है वैसे, लेकिन ओसामा बिन लादेन जब यूनिवर्सिटी में पढ़ा करता था तो उसका एक टीचर था, आगे चलकर वो हमास के वन ऑफ द फाउंडर्स में से एक बन गया था। पाकिस्तान में भी muslim brotherhood ने एक इंपॉर्टेंट संगठन खड़ा किया जिसका नाम था जमात इस्लामी। अब जमात इस्लामी की जो बेसिस है वो जनरल जिया उल हक की उस पॉलिसी में है कि 1971 में जब पाकिस्तान हार गया था बांग्लादेश लिबरेशन वॉर में, तो उसके बाद पाकिस्तान को फिर से कैसे एक बड़ा इंपॉर्टेंट देश बनाया जाए, तो to make Pakistan great again इन्होंने किसका दामन थामा, इस्लाम का। और इन्होंने कहा कि अब एक ग्रेट इस्लामिक नेशन के रूप में पाकिस्तान को अगर आगे लाना है तो जमात इस्लामी जैसे संगठनों को सपोर्ट करना शुरू किया। और ये संगठन क्या करेंगे, ये पॉलिटिकल शॉक फोर्स बनेंगे। तो अब ये कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी, लेकिन ये एक सोशो रिलीजियस संगठन के रूप में, ऑर्गेनाइजेशन के रूप में काम कर रहा था। और आगे चलकर जमात इस्लामी ने अफगानिस्तान में जो मुजाहिदीन थे उनको सपोर्ट किया, कश्मीर में जो आतंकवाद कर रहे हैं उन मुजाहिदीन को सपोर्ट किया। तो इस तरह से आप देखोगे कि ये पाकिस्तान की पॉलिसी सेवेंटीज़ में ही डेवलप होना शुरू हो गई थी। तो muslim brotherhood इन देशों के अलावा इजिप्ट में काफ़ी पावरफुल हो गया और इसका सबसे बड़ा जो सक्सेस आप कह सकते हो वो 2011 का इजिप्शियन रेवोल्यूशन था, जब हुस्नी मुबारक की लंबी चली आ रही तानाशाही को इन्होंने हटाकर muslim brotherhood के द्वारा सपोर्टेड प्रेसिडेंट मोहम्मद मुर्सी को सत्ता में बैठा दिया। तो 2012 में मोहम्मद मुर्सी चुनाव जीत जाते हैं और ये इजिप्ट के पहले प्रेसिडेंट बन जाते हैं जो चुनाव जीतकर, इलेक्शन जीतकर पावर में आए। लेकिन एक साल बाद क्या होता है कि मुर्सी के खिलाफ ही प्रोटेस्ट होने शुरू हो जाते हैं और मोहम्मद मुर्सी को सत्ता से हटा दिया जाता है और अल्टीमेटली अब्दुल फतेह अल सिसी जो कि एक मिलिट्री जनरल थे वो फिर से इजिप्ट में पावर में आ जाते हैं। तो जैसे ही 2014 में फतेह अल सीसी पावर में आते हैं तो ये muslim brotherhood को एक आतंकवादी संगठन घोषित करके इसको बैन कर देते हैं। लगभग इसी समय सऊदी अरेबिया, यूएई और अन्य अरब देश जैसे कि बहरीन, इन्होंने भी muslim brotherhood को बैन कर दिया क्योंकि जिस संगठन को इन्होंने ही शुरुआत में सपोर्ट किया था अब ये इन्हीं मोनार्कीज को थ्रेटन कर रहा था। मोनार्की का मतलब है कि यहाँ पर राजशाही है, इन सभी देशों में एक रूलिंग डायनेस्टी है, एक राजा का परिवार है और इन रूलिंग फैमिलीज के खिलाफ ही muslim brotherhood अब अपना मोर्चा खोल चुका था क्योंकि muslim brotherhood अपने आप को एक डेमोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन कहता है। वो कहता है कि वो डेमोक्रेसी के फेवर में है और ये तानाशाही या फिर राजशाही जो है ये नहीं चलनी चाहिए। तो इसीलिए muslim brotherhood को इन देशों ने बैन करना शुरू किया। लेकिन अभी भी दो देश ऐसे हैं जो muslim brotherhood को पूरी तरह से सपोर्ट करते हैं। सबसे बड़ा देश है Turkey और दूसरा है कतार। कतार सपोर्ट इसीलिए कर रहा है क्योंकि कतार का अपने पड़ोसी सऊदी अरेबिया और अन्य गल्फ कंट्रीज से बीच 2017 से कुछ प्रॉब्लम चल रहा था और Turkey क्यों कर रहा है ये सारा अभी इसी lecture का कोर आपको समझ में आएगा। अब Turkey जो है उसे लगता था कि अरब स्प्रिंग 2011 से जो चल रही थी उसके कारण ये गल्फ कंट्रीज कमज़ोर हो गए थे। ट्रेडिशनली इजिप्ट, सऊदी अरेबिया ये इस क्षेत्र के सबसे बड़े पावर हाउस थे, ये सबसे इंपॉर्टेंट देश थे। लेकिन अरब स्प्रिंग के बाद जब ये देश कमज़ोर पड़ जाएंगे तो Turkey इनकी जगह अपने आप को ज़्यादा ताकतवर बना लेगा और इस क्षेत्र का सबसे बड़ा लीडिंग पावर बन जाएगा। तो इसीलिए Turkey जो कि अपने आप में एक डेमोक्रेटिक कंट्री था, वो बार बार ये कहता था इन अरब मोनार्कीज को अरब स्प्रिंग के दौरान कि भाई आप रिफॉर्म्स ले आओ, अपने देश में कुछ बदलाव करो, पार्लियामेंट ले आओ, थोड़े बहुत चुनाव करवा लो। और Turkey पब्लिकली ऐसे स्टेटमेंट दिया करता था। इससे ये सभी gulf countries, Arab countries Turkey से काफ़ी नाराज़ हो गए थे। उन्हें लगता था कि Turkey के सपोर्ट के कारण ही ये अरब स्प्रिंग थोड़ी बहुत जो सक्सेसफुल हो पाई, ये हो पाई थी और muslim brotherhood को ये Turkey का जो सपोर्ट है यही सबसे ज़्यादा पावर दे रहा था। तो ऐसे में Turkey इन देशों से थोड़ा आइसोलेट हो जाता है, इनके आपस में बिल्कुल भी नहीं बनती। लेकिन अब किस्मत ऐसी रही कि Turkey और muslim brotherhood का प्लान सक्सेसफुल नहीं हो पाया क्योंकि कई देशों में जहां पर अरब स्प्रिंग शुरू तो हुई थी वो अल्टीमेटली ऐसे खत्म होती है कि muslim brotherhood पावर में नहीं आ पाया और जो ओरिजिनल गोल था वो हासिल नहीं हुआ। बेस्ट एग्जाम्पल इज इजिप्ट। तो ऐसे में जब इजिप्ट में अब्दुल फतेह अल सिसी पावर में आते हैं तो अर्डोवान उनके खिलाफ कई सारे स्टेटमेंट देते हैं। अर्डोवान तो उनको लिटरली डेमोनाइज कर देते हैं कि अब्दुल फतेह अल सीसी एक शैतान है, इस तरह का कुछ उन्होंने स्टेटमेंट दिया था एक बार। तो तब से इजिप्ट और Turkey के बीच में भी रिश्ते बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। और सऊदी अरेबिया और यूएई जो हैं ये Turkey के खिलाफ अभी भी बहुत मजबूत हैं। इन देशों में कोई ज़्यादा बदलाव नहीं आया, अरब स्प्रिंग का कोई असर नहीं हुआ। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा चमत्कार है। It is not less than a miracle, क्योंकि आसपास के सभी देशों में कुछ ना कुछ बदलाव तो हुआ था। तो अब ये दोनों देश जो हैं इन्होंने Turkey के खिलाफ मजबूती से मोर्चा खोला हुआ है और इनको यही लगता है कि muslim brotherhood को पूरी तरह से बैन कर देना चाहिए हर जगह, क्योंकि ये रूलिंग डायनेस्टीज़ के खिलाफ है।
2018 में एक और घटना हुई जिसने Turkey और सऊदी अरेबिया के रिश्तों को खराब कर दिया। वो था सऊदी जर्नलिस्ट जमाल खाशोगी की हत्या, जो Turkey में हुई थी सऊदी अरेबिया के दूतावास के अंदर। इससे Turkey भड़क गया उस समय। उनको लगा कि हमारी धरती पर आप ये काम कैसे कर सकते हो कि किसी की हत्या कर दी आपने, वो भी दूतावास के अंदर। इससे रेचेप तैयब अर्डोआन काफ़ी नाराज़ हो गए थे और उन्होंने सीधे तौर पर सऊदी अरेबिया के क्राउन प्रिंस यानी कि राजा के बेटे मोहम्मद बिन सलमान, जो कि डी फैक्टो रूलर हैं एक तरह के वहाँ के, वो he is the most powerful guy over there, इन पर उंगली उठा दी थी। अब ये बहुत रेयरली होता है कि एक देश का अध्यक्ष किसी दूसरे देश के रूलिंग फैमिली या फिर सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन के ऊपर सीधे पर्सनली आरोप लगाए कि ये हत्या कर रहा है। तो ये आरोप अर्डोआन ने उस समय लगा दिया था कि MBS was responsible for this murder of Jamal Khashoggi. तो इससे भी सऊदी अरेबिया और Turkey के रिश्ते काफ़ी ख़राब हो गए थे। अब इसी पर रिलेटेड मैंने एक वीडियो भी बनाया था, मैग्निट्स्की एक्ट। तो जमाल खाशोगी की मृत्यु के बाद में यूएसए कैसे सैंक्शन करना चाह रहा था उसके असैसिन्स को, इसको लेकर ये मैग्निट्स्की एक्ट थोड़ा न्यूज़ में था, तो प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेना, पूछा जा सकता है। Turkey और उसके पड़ोसी अरब देशों के बीच में खटास का एक और कारण है लिबिया। लिबिया में पिछले कई सालों से एक गृह युद्ध चल रहा है और इसमें Turkey सपोर्ट करता है एक फैक्शन को जो कि यूएन के द्वारा भी मान्यता प्राप्त एडमिनिस्ट्रेशन है ट्रिपोली में, और दूसरी ओर इजिप्ट, यूएई और सऊदी अरेबिया सपोर्ट करते हैं दूसरी साइड को। तो ये गृह युद्ध अभी भी ऑनगोइंग है और इसमें कोई भी साइड अभी कंप्लीटली जीत हासिल नहीं कर पाई है। तो इस तरह से Turkey का muslim brotherhood को सपोर्ट आपको समझ में आएगा, लेकिन कतार ये क्यों muslim brotherhood को सपोर्ट कर रहा है, जबकि ये तो जीसीसी का सदस्य है और इन देशों का काफ़ी क्लोज एलाई रहा है। तो देखो, कतार और सऊदी अरेबिया और अन्य जीसीसी देशों के बीच में 2017 में एक विवाद हो गया था। क्यों हुआ था उसके बहुत सारे रीजंस हैं। कुल मिला के अभी इतना याद रखो कि कतार तीन साल से इनसे खफा था, तो सऊदी अरेबिया ने तो कतार का ब्लॉकेड कर दिया था तीन साल तक, और ये मामला 2020 में जाकर फाइनली रिजॉल्व हुआ है। तो दुश्मन का दुश्मन दोस्त वाली तर्ज पर कतार ने भी muslim brotherhood का सपोर्ट किया और अब जाकर जब ये मामला रिजॉल्व हुआ है तब ऐसा लग रहा है कि कतार भी अब muslim brotherhood को सपोर्ट नहीं करेगा। बाय the way, कतार एक ऐसा देश बनने जा रहा है जिसमें शायद गल्फ में सबसे पहली डेमोक्रेसी हो जाएगी, तो इस पर भी मैंने एक क्लास ली हुई है, उसको ज़रूर देखिए। Turkey और अरब देशों के बीच में प्रॉब्लम्स क्या थी वो तो हमने बता दी। अब ये भी बता देता हूँ कि इसको ठीक करने के लिए क्या किया जा रहा है। तो बातचीत हो रही है, देखो बातचीत से ही दुनिया में सारे मुद्दे सुलझाए जाते हैं डिप्लोमेसी की दुनिया में। तो सितंबर 2021 में अर्डोआन ने खुद फ़ोन किया यूएई के leader crown prince Mohammed bin Zayed को। अर्डोआन ने सऊदी अरेबिया के किंग सलमान से भी बातचीत करी थी मई के महीने में, लेकिन अभी सऊदी अरेबिया में पावर में माना जाता है एमबीएस को, तो मोहम्मद बिन सलमान के साथ अभी तक बातचीत नहीं हुई है अर्डोआन की, और शायद उसके पीछे रीज़न वही है कि एमबीएस पर पर्सनल आरोप लगाए गए थे, कुछ पर्सनल स्टेटमेंट्स दिए गए थे अर्डोआन के द्वारा।
अब ये बातचीत ना केवल Turkey बल्कि अरब देशों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि Turkey खुद इनके पास आ रहा है, अरब कंट्रीज़ के लिए भी मिडिल ईस्ट में एक बहुत बड़ा चेंज अभी नज़र आया है यूएसए के रिट्रीट के कारण। तो ये देश भी ये चाहेंगे, अरब देश भी चाहेंगे कि इनकी अपनी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी हो और Turkey के साथ बेहतर संबंध ये बनाएं ताकि एक रीजनल ब्लॉक की तरह ये काम कर सकें। तो पहली बात तो ये याद रखिए कि यूएसए ना केवल अफगानिस्तान से बल्कि इराक से भी पूरी तरह से बाहर आ चुका है और इससे अरब कंट्रीज़ थोड़े से खफा हैं। उनको लगता है कि अफगानिस्तान में जो सिचुएशन हुई है उसके लिए पूरी तरह से यूएसए जिम्मेदार है और ये अब यूएसए पर निर्भर नहीं होना चाहते हैं। कोई भी यूएसए पर अब हमेशा हंड्रेड परसेंट भरोसा नहीं करेगा। तो अरब स्टेट्स जो अपनी खुद की फॉरेन पॉलिसी बनाना चाहेंगे, इसमें Turkey के साथ बातचीत शायद पहला कदम है। अरब मोनार्कीज जो हैं इनको अब लगने लगा है कि ईरान इनका सबसे बड़ा दुश्मन है, ना कि इसराइल। इसराइल के साथ तो ये अच्छे संबंध बना रहे हैं, जैसे इसराइल यूएई के बीच में तो एक बहुत बड़ी गैस डील हुई है वन बिलियन डॉलर की इसी साल। और इसराइल और Turkey ये दोनों देश, इनके साथ अच्छे संबंध बनाना शायद अरब कंट्रीज़ के लिए फ़ायदे का सौदा है, जबकि इसराइल के तो ये हमेशा से अगेंस्ट रहे हैं, बट फिर भी उसके साथ अब बातचीत कर रहे हैं, इकोनॉमिक डील कर रहे हैं। आपको अब्राहमिक अकॉर्ड्स के बारे में तो मालूम ही होगा। तो पिछले साल से ये रीसेट एक नया शिफ्ट नज़र आ रहा है मिडिल ईस्ट की पॉलिसी में। तो अब ये रीजनल पूरा जो फोकस है इस ग्रुप का या फिर इस क्षेत्र का, वो अब सारा ईरान पर जा रहा है। इनको लग रहा है कि ईरान ही सबसे बड़ा दुश्मन है, इसराइल और Turkey से दुश्मनी रखना फ़ायदेमंद नहीं है। इस बातचीत और बदलते Geopolitics के चलते फाइनली Turkey ने भी muslim brotherhood का सपोर्ट थोड़ा सा कम कर दिया है। पिछले एक डेढ़ साल से Turkey ने कोई स्टेटमेंट नहीं दिया है muslim brotherhood को सपोर्ट करते हुए, और ऐसा बताया जा रहा है कि न्यूज़ आ रही है कि फंडिंग वगैरह भी कम हो गई है। तो ऐसे में Turkey भी muslim brotherhood का साथ छोड़ता हुआ नजर आ रहा है। Turkey के लिए इसमें क्या फ़ायदा है? देखो, Turkey का ग्रीस के साथ एक दूसरा विवाद चल रहा है। अब आप अपने हर मोर्चे पर लड़ाई नहीं लड़ सकते, कम से कम एक साइड आपको अपने पड़ोसियों के साथ अच्छा संबंध होना ज़रूरी है। तो जब Turkey के ये खिलाफ हैं तो इनको लगता है कि दूसरी तरफ जो गल्फ वाले स्टेट्स हैं उनके साथ अच्छे रिश्ते बनाने में ही फ़ायदा है। कल को अगर ग्रीस के साथ कोई लड़ाई होती है तो ये कंट्रीज़ Turkey का साथ देंगे। और फाइनली हर डिप्लोमेसी और हर बातचीत का अल्टीमेट एम इकोनॉमी में सुधार, तो ये भी बहुत बड़ा रीज़न है। Turkey की जो इकोनॉमी है वो पिछले कई सालों से स्टैग्नेट कर रही है, उसमें ग्रोथ नहीं है, डोमेस्टिक इकोनॉमी की हालत इतनी अच्छी नहीं है, करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ता जा रहा है। तो Turkey को ऐसा लगता है कि इन गल्फ मोनार्कीज जिनके पास बहुत सारा पैसा है इन्वेस्टमेंट के लिए, because they are oil rich, Turkey में इतना ऑयल नहीं है, Turkey is not an oil economy, लेकिन इन गल्फ कंट्रीज़ का जो पैसा है ये इन्वेस्ट करते हैं और इन्वेस्टमेंट के लिए Turkey को फॉरेन इन्वेस्टर्स की आवश्यकता है और पड़ोसी देशों से अच्छा और क्या इन्वेस्टर हो सकता है। तो इसीलिए व्यापार और आर्थिक कारणों से भी ये बातचीत करी जा रही है। लेकिन अब चैलेंज क्या है? तो देखो, सब कुछ इतना आसान नहीं है, बातचीत करने से पुराने मुद्दे सारे सुलझ जाएं ऐसा ज़रूरी नहीं है।
चाहे कितना भी ये कोऑपरेट कर लें, लेकिन थोड़ा सा इनके बीच में कंपटीशन और मिसट्रस्ट हमेशा बना रहेगा। सबसे बड़ा रीज़न अभी के लिए लिबिया नज़र आ रहा है, क्योंकि लिबिया में स्थिति सुधरती नहीं नज़र आ रही है। अर्डोआन ने जो पहले एल सी सी, फतेह एल सी सी या फिर एम बी एस के खिलाफ जो स्टेटमेंट्स दिए थे, वो शायद इतनी आसानी से नहीं भुलाए जाएंगे और इसीलिए ये वाली जो बातचीत है ये मिनिस्टर्स के लेवल पे तो हो जाएगी, लेकिन आपको अर्डोआन और मोहम्मद बिन सलमान गले लगते हुए शायद कभी ना दिखें। तो ये था इस पूरे टॉपिक का एनालिसिस। अगर आपको अच्छा लगा तो कमेंट में बताइए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे अभी भी लगभग आधे व्यूअर्स जो हैं वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो आई वुड रियली लाइक कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको चैनल पसंद है, इस तरह के वीडियोस के आप अपडेट्स भविष्य में भी पाना चाहते हैं। अगर आप UPSC एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy सब्सक्रिप्शन के माध्यम से आप देश के बेस्ट टीचर्स से लाइव पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन है। देखो, प्लस में आपको क्लासेस और अन्य बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे, आइकॉनिक का एडेड बेनिफिट है पर्सनल मेंटोरशिप, तो ये मेंटोर्स आपको अवेलेबल कराए जाएंगे आइकॉनिक कोर्स में। अब जो भी सब्सक्रिप्शन आप लें उसमें आपको ये वाले प्राइसेस पे नहीं करने हैं। Use the code Mahipal and get ten percent discount. अभी हमारा कॉम्बो सब्सक्रिप्शन जिसमें आपको ऑप्शनल और जीएस दोनों के कोर्सेज एक साथ प्राप्त हो जाएंगे, उसका प्राइस forty nine thousand six hundred eighty है। ये प्राइस अब बढ़ने वाला है सितंबर के महीने में। So the best time to get a subscription is right now. Combo subscription का बेनिफिट ये है कि इसमें आपको किताबें भी फ्री मिलेंगी, बीस किताबों का सेट है, पूरे जीएस के नोट्स आपको मिल जाएंगे और आप ईएमआई ऑप्शन पर भी इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। सभी कोर्सेज पर ईएमआई ऑप्शन अवेलेबल है। उसके लिए नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, सबसे ऊपर वही लिंक होगा, उस पर क्लिक कीजिए और अपनी कुछ बेसिक डिटेल्स उसमें एंटर कर दीजिए। वहाँ से आपको हमारे टीम मेंबर्स गाइड कर देंगे कि कैसे लोन का प्रोसेस या ईएमआई का प्रोसेस पूरा करना है। अगर आप प्लस सब्सक्राइबर हैं तो पंद्रह सितंबर से मेरा पोस्ट इंडिपेंडेंस का कोर्स स्टार्ट हो रहा है प्लेटफॉर्म पर, उसको ज़रूर ज्वाइन कीजिए। उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा या फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। और हमारे one year two year batches हैं, हर वेंसडे को नया बैच बनता है, उसको ज्वाइन कर लीजिए। तीन फ्री टेस्ट सीरीज़ हैं, इनको ज्वाइन करके इनको आप, अ, डेली अटेम्प्ट करके अच्छा स्कोर कर सकते हैं कॉम्बैट में। कॉम्बैट में आपकी अच्छी रैंक आएगी तो आपको सब्सक्रिप्शन भी फ्री में मिल जाएगा। Thank you very much, have a great day.